नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आपको गैलरीज में फ़ोटोज़ वगैरह शो नहीं होती है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जब आप अपनी gallery को ओपन करते हैं तो आपको फ़ोटोज़ वगैरह शो ना होके कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। सारी आपकी फ़ोटोज़ जो है यहाँ पर ब्लैक आपको शो होती हैं। आप परेशान हो चुके हैं, आपकी gallery में जो photos वगैरह हैं आपकी क्यों शो नहीं हो रही हैं। अगर आपको इस तरह से प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है तो आज की वीडियो आपके लिए। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो को शेयर कर देना ताकि अगर उनको ये प्रॉब्लम आ रही है तो उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। तो यहाँ पर गैलरीज फ़ोटो शो करने के लिए आपको सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करना होगा। सबसे पहले आपको जो gallery है उस पर लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद उसकी ऐप इन्फो पर चले आना है। सो गाइज़, आपको ऐप इन्फो में आने के बाद यहाँ पर देखने को मिलेगा कुछ इस तरह से इंटरफेस। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले स्टोरेज पर क्लिक करना है। स्टोरेज पर क्लिक करने के बाद आपको क्लियर कैच कर देना है। यहाँ से नीचे की तरफ देखने को मिल रहा है क्लियर कैच। सबसे पहले तो आपको क्लियर कैच करना है। एक बात का ध्यान रखें, सिर्फ क्लियर कैच ही करना है, आप क्लियर डाटा ना करिएगा। अगर आप क्लियर डाटा करेंगे तो आपकी फ़ोटोज़, वीडियोस, जो भी आपका डाटा पड़ा है वो डिलीट हो जाएगा। तो इसलिए आपको सिर्फ क्लियर कैच करना है, देन बैक आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको परमिशंस देखने को मिल रही है, परमिशंस पर क्लिक करिए और जितनी परमिशंस हैं उनको अलाउ कर दीजिए। यहाँ से सभी परमिशंस को आप अलाउ कर दीजिए, देन उसके बाद बैक आ जाइए। अब यहाँ पर फिर से आपको लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा फिर से फोर स्टॉप। यहाँ पर ऊपर फोर स्टॉप है तो इस एल्बम के आपको फोर स्टॉप पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ओके कर देना है। तो आपको gallery को फोर स्टॉप भी कर देना है। तो ये काम आपको कर लेना है, देन बैक आ जाना है। ये काम करने के बाद भी आपकी Problem Solved नहीं होती है तो उसके बाद आप प्ले स्टोर पर आइएगा। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको ये एप्लीकेशन देखने को मिलेगी, मीडिया रिस्किन। तो जैसे ही आप मीडिया रिस्किन ऐसे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे, इंस्टॉल करने के बाद आपको जैसे ही इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, म्यूज़िक, इमेज, मूवीज़ वगैरह सब देखने को मिल रहा है। यहाँ पर ऑल अदर सबको टिक कर देना है, सबको सिलेक्ट कर लेना है। देन उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ क्विक स्कैन देखने को मिल रहा है, क्विक स्कैन को सिलेक्ट करके यहाँ पर स्टार्ट के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर इसका प्रोसेस को पूरा होने देना है। तो आप देखेंगे जो आपकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी और आपकी फ़ोटोज़, वीडियोज़ वगैरह जो है वो शो होने लग जाएंगी। सो गाइज़, बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था और आपकी प्रॉब्लम अगर सॉल्व नहीं होती है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.